हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है pick a card reading. बहुत सारे लोगों की शिकायत है कि मैम आप लव रीडिंग्स करते हैं, career प्रोफेशनल लाइफ के बारे में नहीं बताते हैं। तो चलिए जी आपकी शिकायत दूर करते हैं। आज की pick a card reading का हमारा टॉपिक है career, professional life, finances, money और स्टडीज़। मेरे पास यहाँ पे तीन पाइल्स हैं। सबसे पहला पाइल है citrine, that is yellow crystal. Second pile है tiger's eye, that is black crystal. Third pile है Green Crystal. तो अपनी प्रोफेशनल लाइफ, अपने career के बारे में सोचते हुए आप इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ कर लें। यहाँ पे आप वीडियो भी पॉज कर सकते हैं और अपना टाइम ले सकते हैं पाइल को चूज़ करने के लिए, और जो पाइल सबसे पहले आपको अट्रैक्ट करता है उसको आप चूज़ कर लें। आप कलर से बायस ना हो, आप शेप से बायस ना हो। अगेन मैं कहूँगी लॉजिकली बहुत ज़्यादा एनालाइज ना करें। जो पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है उसको चूज़ कर लें। और यहाँ पे प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड अगर आप इन जनरल देखना चाहते हैं तो उस चीज़ को अपने माइंड में रखते हुए एक पाइल को चूज़ करें। और अगर आपके माइंड में कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन है अपने career, अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड, तो उसके लिए भी आप you know pile choose करके अपनी रीडिंग देख सकते हैं। और अगर आप दोनों ही चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं तो दोनों सवालों को अलग-अलग सोचते हुए उनके लिए अलग-अलग पाइल चूज़ करें। तो चलिए जी, लेट्स गेट स्टार्टेड। और अगर आपने Pile 1 यानी कि येलो क्रिस्टल चूज़ किया है तो देखते हैं Pile 1 की कार्ड्स क्या कहते हैं। अब से लेकर आने वाले नेक्स्ट थ्री मंथ्स आपकी प्रोफेशनल लाइफ, career, फाइनेंसेस के लिए कैसे रहेंगे। तो यहाँ पे राइडर वैट से हमारे पास कार्ड है ace of cups, three of cups and three of wands. Psychic tarot से हमारे पास है transformation, balance, universe. Oracle card है, ये कोई मैं नाम भूल रही हूँ, उससे बॉडी वर्क है। विजडम ओरेकल से हमारे पास है unfinished symphony and time for a nap. Moonology card से हमारे पास है a time to give rather than take and दूसरा कार्ड है मेडिटेट एंड कॉन्टम्पलेट। तो Pile 1 आप लोगों के कार्ड्स मेरे सामने हैं और सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि अब से लेकर अगले तीन महीने आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे और बहुत ही ग्रेट रहने वाले हैं, क्योंकि तकरीबन सारे ही कार्ड्स आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत ही अच्छे हैं। यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है एस ऑफ कप्स और ये कार्ड मुझे कहता है कि किसी तरीके की एक नई बिगनिंग हो सकती है। नीचे भी देखिए ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है और दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि पुरानी कुछ चीज़ें एंड हो सकती हैं और एक नई बिगनिंग हो सकती है और ये नई बिगनिंग आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा एक हैप्पीनेस ला रही है। हो सकता है कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जो भी आप काम करना चाहते हैं या जिस काम के लिए आप बहुत पैशनेट हैं वो काम आप फाइनली कर पा रहे हैं। या हो सकता है कोई प्रोजेक्ट है जिसको आप चाहते थे बहुत टाइम से, वो आपको मिल गया है, आप बहुत खुश दिख रहे हैं, पुराना कोई प्रोजेक्ट ख़त्म हो रहा है। जो लोग स्टडी से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए भी एक नई बिगनिंग होती हुई दिख रही है। हो सकता है जो सब्जेक्ट्स आप चाहते थे, जो कोर्स आप चाहते थे, वो कहीं आपको मिल गए हैं और आप बहुत ज़्यादा खुश मुझे दिख रहे हैं। और यहाँ पर three of cups and four of wands के भी कार्ड्स हैं। ये दोनों ही कार्ड्स किसी तरीके की सेलिब्रेशन की बात करते हैं। यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मुझे कहता है कि चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, चेंज ऑफ ऑफिस हो सकता है, चेंज ऑफ वर्क हो सकता है, चेंज ऑफ job भी बहुत सारे लोगों के लिए मुझे दिख रही है। ऑब्वियसली सबके लिए नहीं चेंज ऑफ job होगी, लेकिन काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे ace of cups and transformation के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि कोई पुरानी चीज़ एंड हो रही है। तो यहाँ पे देखिए कुछ भी एंड हो सकता है। आपका पुराना काम करने के तरीके होते हैं जिनको आप एंड करके नए तरीकों से काम कर रहे हैं, या हो सकता है पुराना प्रोजेक्ट ख़त्म हो रहा है, नया प्रोजेक्ट एंड हो रहा है। जो स्टडी से रिलेटेड देख रहे हैं, हो सकता है कि उनका एक फेज़ या एक सेमेस्टर ख़त्म हो रहा है, नया शुरू हो रहा है, जो काफ़ी एक अगेन मैं बोलूँगी हैप्पीनेस और जॉय ला रहा है। और बहुत सारे लोगों के लिए नई job हो सकती है, या विद इन job, विद इन आपके बिजनेस में कुछ चेंजेस आ रहे हैं, चेंज ऑफ प्लेस हो रही है, या फिर you know promotion हो रही है, चेंज ऑफ जगह हो रही है। तो काफ़ी चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं जो कि हैप्पीनेस आपकी लाइफ में लेकर आ रहे हैं। और हो सकता है इस चीज़ को बहुत ज़्यादा आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, और ये हैप्पीनेस कहीं एक you know togetherness भी आपके लव्ड वंस के साथ ला रही है। तो इन ऑल काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। और फाइनेंसेस से रिलेटेड अगर हम देखें तो शायद बहुत ज़्यादा ग्रेट मैं नहीं कहूँगी, ऑब्वियसली एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, तो आप मुझे खुश दिख रहे हैं। लेकिन कहीं देखिए यहाँ पे बैलेंस का कार्ड मुझे कह रहा है कि बहुत इंपॉर्टेंट है अब से लेकर अगले तीन महीनों में आप एक बैलेंस लेकर आएँ, बहुत ज़्यादा खुश ना हों और खुशी की वजह से बहुत ज़्यादा खर्चा आप ना करें। अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ही मॉडरेट तरीके से चलें, फाइनेंसेस से रिलेटेड एक बैलेंस आप ज़रूर रखें। यहाँ पे यूनिवर्स का कार्ड मुझे कह रहा है कि यूनिवर्स आपको सपोर्ट कर सकता है। अगेन ट्रैवल हो सकती है, चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, आप you know out of country भी अपने वर्क, अपनी प्रोफेशनल लाइफ के लिए जा सकते हैं। और येस, जो लोग job करते हैं हो सकता है वो ट्रैवल कर रहे हैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड। और यहाँ पर अनफिनिश्ड सिम्फनी का कार्ड है और ये कार्ड मुझे कह रहा है कि हो सकता है नई बिगनिंग करने से पहले बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप ख़त्म करना चाहते हैं, उस पर आपका बहुत ज़्यादा फोकस है और अगर ऐसा नहीं कर रहे हैं आप तो यहाँ पर अनफिनिश्ड सिम्फनी का कार्ड मुझे कहता है कि नई बिगनिंग करने से पहले ज़रूर पुराने प्रोजेक्ट्स या पुरानी चीज़ों को एक बारी कंप्लीट कर लें। और ऐसा हो सकता है बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं। यहाँ पे टाइम फॉर अ नैप का कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है पीछे आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे इस नई बिगनिंग के लिए और फाइनली you know आप बहुत रिलैक्स्ड फील कर रहे हैं, काफ़ी एक सुकून महसूस कर रहे हैं कि you know जो आप चाहते थे, जो आप डिज़र्व करते थे वो आपको मिल रहा है। और यहाँ पर बॉडी वर्क का कार्ड दो तीन चीज़ें बोलता है। देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि नई बिगनिंग से पहले पुराना काम कर रहे हैं तो काफ़ी एक फिजिकल वर्क है, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा एक एक्साइटमेंट है, बहुत ज़्यादा एक एंथुजियाज्म है, क्योंकि देखिए यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड है। तो यहाँ पे मेडिटेट एंड कॉन्टम्पलेट का कार्ड अगेन वही चीज़ बोलता है कि एक बैलेंस बनाएं, ओवर हैप्पी ना हो, ओवर एंथुजियास्टिक ना हो, थोड़ा सा अपनी एनर्जीज़ को काम करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे देखिए टाइम फॉर नैप में भी यही चीज़ हमें कार्ड कह रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी एक बैलेंस बना रहे हैं। और यहाँ पे बॉडी वर्क आपको ये भी मैसेज दे सकता है कि फिजिकल एक्सरसाइज या अपनी बॉडी को किसी भी तरीके से ना इग्नोर करें, बहुत ज़्यादा अपने आप को चीज़ों को लेके एग्जर्ट ना करें। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि you know body work से रिलेटेड कुछ भी वो अपनी प्रोफेशनल लाइफ में कर रहे हैं या फिज़िकल एक you know effort ज़्यादा लग रहा है आपकी प्रोफेशनल लाइफ में। और देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो कुछ भी बॉडी वर्क से रिलेटेड हो सकता है, सबके लिए यहाँ पे डिफर रह सकता है। यहाँ पे a time to give rather than take का कार्ड है और ये कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है आपको लगता हो कि आपके लव्ड वंस ने, आपके क्लोज वंस ने आपको बहुत सपोर्ट दिया है, आपके साथ बहुत ज़्यादा किया है और अब आप उनके लिए करना चाहते हैं, इस नई बिगनिंग, इस खुशी को उनके साथ शेयर करना चाहते हैं। और कुछ लोगों के लिए मैसेज हो सकता है कि देखिए जो आप डिज़र्व करते थे वो आपको मिला है, जो आप चाहते थे वो आपको मिला है, तो ज़रूर यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड करें, यूनिवर्स को एक वापसी दें, किसी भी तरीके से कोई सेवा कर सकते हैं। ग्रैटिट्यूड बहुत एक अच्छा तरीका होता है यूनिवर्स को वापसी करने के लिए। और जिन भी लोगों ने आपको इस जर्नी में सपोर्ट किया है उनको भी ज़रूर you know किसी तरीके से आप वापसी दें, किसी तरीके से एक ग्रैटिट्यूड आप एक्सप्रेस करें। तो इन ऑल अगेन मैं कहूँगी पाइल वन बहुत ही ये नेक्स्ट तीन महीने आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके career, आपके फाइनेंसेस, आपकी स्टडी से रिलेटेड जाते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ये हो सकता है ग्रेजुएशन सेरेमनी है और जो लोग स्टडी से रिलेटेड देख रहे हैं, I don't know मैंने मेंशन करा है या नहीं, हो सकता है कि आपके पसंद के सब्जेक्ट्स आपको मिल रहे हैं, आप बहुत खुश हैं।
और जिस भी जगह पे आप रहते हैं, मुझे दिख रहा है कि दूसरी यूनिवर्सिटी में हो सकता है आपको एडमिशन मिल रहा हो। बहुत सारे लोग हो सकता है आउट ऑफ कंट्री या फिर out of you know city जा रहे हैं पढ़ने के लिए, किसी और यूनिवर्सिटी में, किसी और कॉलेज में उनको एडमिशन मिल रहा है जिसमें वो अगेन चाहते थे, उनका मन था, उनकी इच्छा थी, उसी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन मिल सकता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा खुश दिख रहे हैं। और जिन लोगों के एग्ज़ाम्स हैं उनके लिए मैं कहूँगी कि थोड़ा सा हो सकता है आप ग्रुप स्टडीज़ कर रहे हों, अपने फ्रेंड्स के साथ you know online studies या ग्रुप स्टडीज़ ज़्यादा फोकस कर रहे हों, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है मज़ा मस्ती बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं कहूँगी कि देखिए आपके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, थोड़ा सा फोकस और कंसंट्रेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अपने पढ़ाई में करने के लिए। हालांकि आपके रिजल्ट्स अच्छे ही दिख रहे हैं, बट फिर भी मैं कहूँगी कि फोकस ज़रूर करें। Too much of celebration, too much of मज़ा मस्ती पे फोकस ना करें, क्योंकि उससे आपके रिजल्ट्स इफेक्ट हो सकते हैं। तो ये थी पाइल वन आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, आपको गाइडेंस मिली है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने पाइल टू यानी कि टाइगर्स आई या ब्लैक क्रिस्टल चूज़ किया है, तो चलिए पाइल टू देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं कि नेक्स्ट थ्री मंथ्स आप लोगों की प्रोफेशनल लाइफ, career, फाइनेंसेस और स्टडीज से रिलेटेड कैसे रहेंगे। तो राइडर वैट से हमारे पास कार्ड है judgement, the sun reverse, ten of pentacles reverse, material and spiritual prosperity, positive movement forward, victory and success. आपके लिए इस ओरेकल से हमारे पास कार्ड है टीचिंग, विजडम ओरेकल से हमारे पास कार्ड्स हैं थिंकर, चॉपवुड एंड मोनोलॉजी से हमारे पास है communication is key, your hard work is paying off. Pile two आप लोगों के लिए देखें तो अगेन यहाँ पे बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं, बट राइडर वैट के बहुत अच्छे कार्ड्स रिवर्स हैं जो कि किसी तरीके की ब्लॉकेजेस की बात करते हैं। चलिए डिटेल में देखते हैं कि कार्ड्स आपको क्या मैसेज दे रहे हैं, क्या गाइडेंस दे रहे हैं और क्या नेक्स्ट थ्री मंथ्स आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके career, स्टडीज़, फाइनेंसेस में लेकर आ रहे हैं। तो सबसे पहले हम साइकिक टैरो को रीड करते हैं और यहाँ पे मटीरियल एंड स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी का कार्ड है, पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड का कार्ड है, विक्ट्री एंड सक्सेस का भी कार्ड है। और इन तीनों कार्ड्स को हम वन बाय वन रीड करें तो हमें बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि जो भी फाइनेंसेस से रिलेटेड आपने टारगेट अपने लिए सेट किया है या जो भी आप अचीव करने चाहते हैं, उस डायरेक्शन में एक पॉजिटिव मूवमेंट होती हुई दिख रही है और finally by the end of three months आपको उसमें सक्सेस मिलती हुई दिख रही है, आप अपना टारगेट अचीव करते हुए दिख रहे हैं। इन अनदर वर्ड्स फाइनेंशियली चीज़ें काफ़ी अच्छी जाती हुई दिख रही हैं।
और प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड यहाँ पे judgement reverse, the sun and ten of pentacles reverse के कार्ड्स हैं। और जजमेंट रिवर्स का कार्ड मुझे कहता है कि प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड हो सकता है कि आपको मेजर डिसीजंस लेने हैं, मेजर चॉइसेस करनी हैं, कुछ पुराने मसले, कुछ पुरानी चीज़ें अटकी हुई हैं, उनको एंड करके एक नई बिगनिंग करनी है, या मैं कह सकती हूँ कि उनको एंड करना है। कुछ लोग हो सकता है कि बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा जजमेंटल हो रहे हैं, किसी लेवल पे आपको परेशान कर रहे हैं, आपके बारे में अच्छी बातें नहीं कर रहे हैं, जो आपको थोड़ा सा बॉदर कर रही हैं, परेशान कर रही हैं। और यहाँ पे थिंकर का कार्ड मुझे कहता है कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, या इन अनदर वर्ड्स मैं कह सकती हूँ कि आप सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, प्लानिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, विजन क्रिएट कर रहे हैं। और यहाँ पे चॉपवुड का कार्ड मुझे कहता है कि उतने एफर्ट्स उस डायरेक्शन में लेते हुए नहीं दिख रहे हैं, या मैं कहूँगी कि अगेन सोच रहे हैं, एक्शन नहीं ले रहे हैं। तो मैं आपको यही बोलूँगी पाइल टू की देखिए यहाँ पे बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं और ये तीनों ही कार्ड सक्सेस और विक्ट्री की बात करते हैं, तो ये चीज़ें आप अचीव कर सकते हैं। यहाँ पर भी your hard work is paying off का कार्ड बहुत ही क्लियरली बोलता है कि अगर आप हार्ड वर्क करते हैं, जो आप चाहते हैं उस डायरेक्शन में एक फोकस्ड you know effort करते हैं, अपना ध्यान इधर उधर नहीं डिविएट करते हैं, फालतू की बातें आप नहीं सोचते हैं, यहाँ पे थिंकर और चॉपवुड के कार्ड्स कहते हैं अगेन एफर्ट करते हैं तो ज़रूर आपको एफर्ट्स का रिजल्ट नेक्स्ट थ्री मंथ्स में मिलेगा। तो जो भी पुरानी चीज़ें आपको नहीं सर्व कर रही हैं, बॉदर कर रही हैं, वो लोग हो सकते हैं, सिचुएशन हो सकती हैं, उनको आप एंड करें या उनकी तरफ से आप अपना ध्यान हटाएं और you know decisions लें, जो भी आपको चॉइसेस करनी है वो आप करें। यहाँ पे सन रिवर्स का कार्ड मुझे कहता है कि शायद कुछ चीज़ों में एक क्लैरिटी लाने की ज़रूरत है। एक अगेन देखिए यहाँ पे पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड रखने की ज़रूरत है। किसी भी तरीके की नेगेटिविटी अगर आपके माइंड में आ रही है तो उसको भी क्लियर करने की ज़रूरत है। और कहीं sun you know success, happiness, joy की बात करता है, तो यहाँ पे ये कार्ड रिवर्स हमें कहता है कि you know success मिल रही है लेकिन कंप्लीट नहीं है, उसमें थोड़ी सी मिसिंग फीलिंग है। जॉय है, हैप्पीनेस है, लेकिन एक मिसिंग फीलिंग है। कभी-कभी होता है ना कि हम अपने गोल, अपने मकसद के बिल्कुल करीब हैं और हमें लगता है कि बस अब हमने अचीव कर लिया, लेकिन हम उसको नहीं छू पा रहे हैं। तो कोई ऐसी सी सिचुएशन प्रोफेशनल लाइफ में रह सकती है। यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड मुझे कहता है कुछ लोगों के लिए इनहेरिटेंस रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। कुछ लोग हो सकता है कि प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, कोई लैंड से रिलेटेड you know चीज़ कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, और कहीं you know एक खर्चा भी होता हुआ दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फैमिली का सपोर्ट जिस तरीके से वो चाहते हैं, उनकी फैमिली हो सकता है देना चाहती है लेकिन कुछ रीजंस की वजह से नहीं दे पा रही है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फैमिली का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फैमिली बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव है, आपके शायद नई आइडियाज़ को, नए काम करने के तरीके को नहीं समझ पा रही है, नहीं you know आपको अंडरस्टैंड कर पा रही है, जिसकी वजह से इश्यूज़ हो सकते हैं। शायद वो पुराने बहुत रिजिड तरीके ही अपनाना चाहते हैं, या मैं कहूँगी कि you know किसी लेवल पे सक्सेस मिल रही है लेकिन एक स्टेबिलिटी नहीं आ रही है, फिर भी एक इनसिक्योरिटी रह रही है, फिर भी एक इंस्टेबिलिटी आपके माइंड में रह रही है। जैसे आप चाहते हैं कि भाई परमानेंट हो जाए, वो हो सकता है कि नहीं हो रहा है, या फिर मैं कहूँगी पाइल टू की आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, इसलिए शायद आप उन चीज़ों को नहीं देख पा रहे हैं, नहीं देख रहे हैं। तो इन ऑल काफ़ी अच्छा you know next three months जाते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे टीचिंग का कार्ड मुझे कहता है कि कुछ चीज़ों को समझने की ज़रूरत है और अगर आप अपनी स्किल नॉलेज अपडेट करते हैं तो वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। और again you know teaching card मुझे कहता है कि कुछ मसले हैं, अगर कुछ इश्यूज़ हैं तो आप ज़रूर किसी से एडवाइस लें, किसी से काउंसलिंग लें, ये भी आपको हेल्प करेगा। और यहाँ पर कम्युनिकेशन is the key का कार्ड हमें कहता है कि थोड़ा सा अपनी बातचीत अच्छी रखें, जो भी ईमेल भेजते हैं, मैसेज भेजते हैं, किसी से भी बात करते हैं, सोच समझ के करें, मिसअंडरस्टैंडिंग्स होने के चांसेस हैं। और वैसे भी देखिए पाइल टू आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं तो इसमें भी कहीं you know कभी-कभी चीज़ें नहीं होती हैं और हमें लगने लगती हैं, तो इसलिए भी अपना कम्युनिकेशन ठीक रखें। ओवरऑल नेक्स्ट थ्री मंथ्स बहुत अच्छे जा सकते हैं, कुछ चीज़ों के ऊपर वर्क करने की ज़रूरत है। और अगेन मैं कहूँगी कि जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको आप छोड़ दें, जो चीज़ें परेशान कर रही हैं, जिन चीज़ों की वजह से आपका ध्यान बट रहा है उनको आप छोड़ दें और आप एक जेन्युइन एफर्ट करें। एंड येस, जो लोग स्टडी से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए भी कहीं you know देखिए सक्सेस मिलेगा, जो आप चाहते हैं वो आपको मिलेगा। लेकिन कहीं हो सकता है नेक्स्ट थ्री मंथ्स जो कोर्स आप चाहते हैं, जो सब्जेक्ट आप चाहते हैं, उसमें आप क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि भाई कौन सा कोर्स आपके लिए अच्छा है, आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए या आपकी पढ़ाई के लिए अच्छा है। और कहीं हो सकता है फैमिली की तरफ से सपोर्ट मिल रहा है लेकिन फैमिली इतना पैसा नहीं खर्च करना चाह रही है, या पैसे को लेके थोड़े से मसले फैमिली की तरफ से हो रहे हैं, लेकिन फाइनली आपको सक्सेस मिल जाएगा, आपको विक्ट्री मिल जाएगी। और कुछ लोगों के लिए ट्रैवल भी दिख रहा है। अगेन जो लोग पढ़ाई से रिलेटेड देख रहे हैं उनको मैं यही कहूँगी कि आप ओवर थिंकिंग ना करें। और जिनके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं उनके लिए मैं कहूँगी कि देखिए थोड़ा सा कंसंट्रेशन और थोड़ा सा फोकस ज़रूर बनाए रखें। हो सकता है कि फैमिली में कोई गेट टुगेदर है, कोई सेलिब्रेशन है, उसमें आप बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं, उसमें आप बहुत ज़्यादा you know focus कर रहे हैं, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं जो भी आपका लेवल है। अगेन देखिए क्योंकि ये जनरल रीडिंग होती है, लेकिन फोकस, कंसंट्रेशन, क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, डिसीजन लेना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप फाइनली क्या चाहते हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। तो ये थी पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, आपको गाइडेंस मिली है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि Green Crystal चूज़ किया है तो पाइल थ्री देखते हैं कि नेक्स्ट थ्री मंथ्स आपकी प्रोफेशनल लाइफ, career से रिलेटेड कैसे रहने वाले हैं। तो यहाँ पे राइडर वैट से हमारे पास है king of cups reverse, ten of cups reverse, the lovers and psychic tarot से हमारे पास है emotional withdrawal, authority, conflict and dispute. Wisdom oracle से हमारे पास है serendipity and to the sea. Moonology से हमारे पास है surrender to the divine, step out of your comfort zone, और इस ओरेकल का मैं नाम भूल रही हूँ, यहाँ से हमारे पास कार्ड है प्रोटेक्टेड। <clears throat> तो पाइल थ्री सबसे पहली चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगी कि tarot is more for counselling, tarot is more for guidance, और अगर आपकी रीडिंग जो आप चाहते हैं उससे नहीं मैच कर रही है तो मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। उसका मतलब सिर्फ ये है कि you know currently या प्रेजेंट में आप जो भी चीज़ें कर रहे हैं, जिस भी तरीके से आप चल रहे हैं, वो आपके डिज़ायर्ड आउटकम की तरफ आपको नहीं लेकर जा रही है। और अगर आप करंट एनर्जीज़ में चेंजेस लाते हैं तो आप अपना आउटकम भी चेंज कर सकते हैं, जो आप चाहते हैं आप उसको पा सकते हैं। और आपके लिए यहाँ पे कार्ड्स मुझे ज़्यादा एक एडवाइस दे रहे हैं, ज़्यादा एक गाइडेंस दे रहे हैं। एंड I am sure कि अगर आप इस गाइडेंस को फॉलो करते हैं तो जो भी रिजल्ट आप अपनी लाइफ में, career, प्रोफेशनल लाइफ, फाइनेंसेस से चाहते हैं आपको ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पे मैं दो लेवल्स पे देखूंगी। पहले मैं स्टडीज़ और career से स्टार्ट करूंगी, और जो भी लोग इस पार्ट को नहीं देखना चाहते हैं वो वीडियो को फॉरवर्ड कर सकते हैं, या नीचे मैं टाइम स्टैम्प्स मेंशन कर दूंगी तो आप डायरेक्टली प्रोफेशनल पार्ट पे जा सकते हैं। तो अगेन जो लोग अपनी स्टडीज़ या career से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए मैं कहूँगी कि यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स देखिए, king of cups, lovers and ten of cups reverse है। और ये तीनों ही कार्ड्स मुझे कहते हैं पाइल थ्री कि आप बहुत ज़्यादा अपने लव अफेयर, अपने लव लाइफ, अपने रिलेशनशिप्स पे फोकस कर रहे हैं और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एक you know emotionally low feel कर रहे हैं। और जाहिर सी बात है, अगर आप अपनी पढ़ाई पे नहीं फोकस करेंगे, जो भी career ऑप्शन आप चूज़ करना चाहते हैं, जो भी यूनिवर्सिटी, जो भी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, उस डायरेक्शन में अटेंशन नहीं देंगे, फोकस नहीं करेंगे या कोई एफर्ट नहीं करेंगे, तो आपको एक डिफीट, एक you know मायूसी फेस करनी पड़ेगी। यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफीट का कार्ड यही चीज़ हमें बोल रहा है। और देखिए होता क्या है कि हम पढ़ाई में अच्छा रिजल्ट चाहते हैं, हम अच्छी यूनिवर्सिटी चाहते हैं, हम you know अच्छा career ऑप्शन चाहते हैं, लेकिन अगर हम उस चीज़ पे फोकस नहीं कर रहे हैं, हमारा ध्यान अपने पार्टनर की तरफ ज़्यादा है, जो भी मसले हो रहे हैं, जो भी आपके डिसएग्रीमेंट्स हो रहे हैं उन पे फोकस कर रहे हैं, उनकी वजह से लो फील कर रहे हैं, तो एक कॉन्फ्लिक्ट तो चलेगी, आप खुश तो नहीं रह सकते हैं। और वही चीज़ कार्ड्स भी दिखा रहे हैं कि इमोशनली आप बहुत लो फील कर रहे हैं, तो इन एनर्जीज़ में से बहुत ज़्यादा पाइल थ्री अपने आप को निकालने की ज़रूरत है। और वो तभी होगा जब you know आप एक अवेयरनेस लाएंगे और समझेंगे कि अभी आपके लिए क्या प्रायोरिटी है और उस चीज़ को you know apply करेंगे अपनी लाइफ में, उस चीज़ पे फोकस करेंगे। यहाँ पर to the sea and surrender to the divine के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली बोल रहे हैं कि you know थोड़ा सा गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहने की ज़रूरत है। जो भी चीज़ें स्पेशली आप अपनी लव लाइफ में, अपने रिलेशनशिप में नहीं चेंज कर पा रहे हैं, उनको डिवाइन के ऊपर छोड़ने की ज़रूरत है, फेथ और ट्रस्ट रख के आगे बढ़ने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि देखिए आप अपना फोकस हटाएं और अभी देखें कि आपके लिए क्या प्रायोरिटी है, आपके लिए क्या इम्पॉर्टेंट है। लव अफेयर तो देखिए you know फिर से आप तीन चार महीने बाद भी उसको ठीक कर सकते हैं, बट ये टाइम आपका चला गया जहाँ पे आपने पढ़ाई करनी है, तो एग्ज़ाम्स आपके निकल गए जो कि बहुत अच्छे नहीं हुए, तो आप अपना रिज़ल्ट नहीं चेंज कर पाएंगे, आपका वो टाइम वेस्ट जाएगा। तो अगेन मैं कहूँगी कि अपने पार्टनर या लव अफेयर या रिलेशनशिप्स पे बहुत ज़्यादा फोकस ना करें। यहाँ पे अथॉरिटी का कार्ड मुझे कह रहा है कि बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर रिजिड हो रहे हैं, फ्लेक्सिबल नहीं हो रहे हैं। और जो लोग you know you किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन चाहते हैं, career ऑप्शन चाहते हैं, तो हो सकता है अगेन आप बहुत फिक्सेटेड हो रहे हैं कि भाई ये मुझे चाहिए ही है, और आपको कहीं you know वो एक कोर्स नहीं मिल रहा है, वो सब्जेक्ट्स नहीं मिल रहे हैं, इसलिए आप लो फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ों से अटैच हो रहे हैं, एक सही डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। तो थोड़ा सा मैं कहूँगी कि अगेन यूनिवर्स पे छोड़ें, फेथ पे कुछ चीज़ों को छोड़ें, गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहें। और यहाँ पे सेरेंडिपिटी बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ये कार्ड कहता है किस्मत आपका साथ देगी, फॉर्चून आपको फेवर करेगा, लक आपके साथ है। तो अगेन मैं कहूँगी प्लीज़ आप यूनिवर्स पे भी भरोसा रखें। देखिए सब काम हम नहीं करते हैं, बहुत सारी चीज़ें यूनिवर्स भी हमारे लिए करता है। हो सकता है कुछ चीज़ें आपको ठीक ना लग रही हों या कुछ चीज़ें आपके मुताबिक ना चल रही हों, लेकिन अगर कोई और ऑप्शन नहीं है तो आप फेथ पे छोड़ें और आगे बढ़ें। डेफिनेटली ये चीज़ें बहुत ही कोई अच्छी You know एक चीज़ आपकी लाइफ में लेकर आएंगी, बहुत ही आगे जाके आपकी लाइफ में हैप्पीनेस और जॉय लेकर आएंगी। और अब उन लोगों के लिए देखते हैं जो प्रोफेशनल लाइफ, फाइनेंसेस से रिलेटेड देख रहे हैं। तो आपके लिए भी देखिए मुझे दिख रहा है कि आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके फिक्सेटेड हो रहे हैं। ईगो इश्यूज़ रह सकते हैं आपके और आपके कोवर्कर्स या जो लोग हेल्प करते हैं उनके बीच में, और कहीं you know again बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं। देखिए हम प्रोफेशनल लाइफ और फाइनेंसेस से रिलेटेड कहते हैं कि अगर आप माइंड से काम लें, थोड़ा सा प्रैक्टिकल, थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को देखें या करें तो ज़्यादा बेटर रहता है। और यहाँ पे कहीं अगेन मुझे दिख रहा है कि एक कॉन्फ्लिक्ट आपके माइंड में रह सकती है, एक डिफीट या एक हार आप महसूस कर सकते हैं या फेस कर सकते हैं, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा दिल से काम ले रहे हैं। दिल और दिमाग का बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। और प्रोफेशनल लाइफ में अगेन मैं कहूँगी एक प्रैक्टिकल, एक लॉजिकल अप्रोच रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हो सकता है मैं ये एग्जाम्पल दे रही हूँ कि आपके पैसे कहीं अटके हुए हैं और आप you know emotions की वजह से या रिलेशनशिप की वजह से या एक अपने सॉफ्ट नेचर की वजह से अपने पैसों का तगादा नहीं कर रहे हैं। ये अगेन मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। तो इस तरीके की चीज़ें आपकी प्रोफेशनल लाइफ में रह सकती हैं। आप रिलेशनशिप्स को, लोगों को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं और कहीं इसी वजह से आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके फाइनेंसेस, आपका money पार्ट सफ़र कर रहा है। यहाँ एक you know जैसे आप चाहते हैं वैसे चीज़ें नहीं हो रही हैं। यहाँ पे अथॉरिटी का कार्ड मुझे कहता है कि you know थोड़ा सा आप अपनी बात कहें, अपने स्टैंड्स रखें और एक क्लैरिटी लेकर आएं कि भाई आप क्या चाहते हैं, आपका किसमें फ़ायदा है, और उस डायरेक्शन में भी एफर्ट लें। यहाँ पे to the sea and surrender to the divine के कार्ड्स मुझे कह रहे हैं। जो चीज़ें आप नहीं बदल पा रहे हैं, जिन चीज़ों को आप नहीं चेंज कर पा रहे हैं, उनको आप यूनिवर्स पे छोड़ें, जिस भी गॉड को आप मानते हैं उन पे फेथ रखें, आगे बढ़ें, गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहें। और यहाँ पे देखिए सेरेंडिपिटी भी बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ये कहता है लक आपको फेवर करेगा, फॉर्चून आपके साथ रहेगी, किस्मत आपका साथ देगी। तो ज़रूर you know हो सकता है कि सरफेस लेवल पे अभी नेक्स्ट थ्री मंथ्स के लिए जो भी चीज़ें हो रही हैं वो आपको इतनी सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस, जॉय नहीं दे पा रही हैं, लेकिन आगे जाके आपकी लाइफ में काफ़ी हैप्पीनेस लेकर आएंगी। और अगेन मैं कहूँगी अपना फोकस चेंज करें, थोड़ा एक लॉजिकल, थोड़ा एक प्रैक्टिकल अप्रोच लाने की कोशिश करें।
यहाँ पर step out of your comfort zone का कार्ड है। कई बार ये होता है ना कि हम कुछ चीज़ों को लेके बहुत ही रिलैक्स हो जाते हैं, रिलैक्स इन द सेंस कि भाई देखो अब ये नहीं हो रहा है, एक कंफर्ट आ जाता है, तो उससे भी बाहर निकलने की ज़रूरत है। जो चीज़ें शायद आपने अभी तक नहीं करी, या हो सकता है आपने अपने लव्ड वंस को ना नहीं बोला है किसी चीज़ के लिए और अब आपके लिए डिफ़िकल्ट हो रहा है उनको ना बोलना, डिफ़िकल्ट हो रहा है उनको मना करना, तो उस कंफर्ट जोन से भी बाहर निकलें। अगेन मैं कहूँगी कि आप अपना गोल बनाएं, अपने गोल को अपने सामने रखें और उसको अचीव करने के लिए क्या एक you know action लेने की ज़रूरत है वो लें, और इमोशंस, फीलिंग्स, रिलेशनशिप्स इनको बैक फ्रंट पे रखें। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि लव अफेयर पे इतना ज़्यादा फोकस है कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ में नहीं फोकस कर पा रहे हैं। यहाँ पे प्रोटेक्टेड का कार्ड मुझे कह रहा है you are safe and supported while you change your career. तो कुछ लोग अपना career अगर चेंज करना चाहते हैं या you know in general, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, तो हो सकता है कि कुछ चेंजेस अगर आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में चाह रहे हैं तो आप करें। यूनिवर्स आपके साथ है, आपको फेवर कर रहा है। और यहाँ पे सेरेंडिपिटी का कार्ड भी वही चीज़ बोलता है कि किस्मत आपका साथ दे रही है। जैसे चीज़ें आ रही हैं ना वैसे ही लेते जाएं। किसी भी तरीके की एक इमोशंस और फीलिंग्स की वजह से उस चीज़ को ब्लॉक ना करें और ये लो एनर्जीज़ में से अपने आप को निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है। और डेफिनेटली पाइल थ्री अगर हम एफर्ट करें तो हम अपने आप को निकाल सकते हैं। इसके लिए सिर्फ आपको सेल्फ टॉक अपनी बेटर करनी है, जो भी आप कम्युनिकेशन अपने आप से कर रहे हैं उसको आपने बेटर करना है। आप काउंसलिंग एडवाइस भी ले सकते हैं। तो इन ऑल अगेन मैं कहूँगी कि अगर आप थोड़ा सा लव, रिलेशनशिप्स, इमोशंस, फीलिंग्स और अटैचमेंट को डील करते हैं प्रॉपरली, उस पर इतना फोकस नहीं करते हैं, थोड़ा सा एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच लेकर आते हैं, गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहते हैं, जो चीज़ें आप नहीं बदल सकते हैं उसको डिवाइन पे छोड़ते हैं, जो भी आपका कंफर्ट जोन है उससे बाहर निकलते हैं, तो ज़रूर आपको अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। और थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी कि अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं आपको इन तीन महीनों में, लेकिन इमोशनली आप इतना लो फील कर रहे हैं कि आप उनको देख ही नहीं पा रहे हैं। तो थोड़ा सा अगर आप अवेयर रहते हैं, उन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करते हैं, उन अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करते हैं, तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट और डिफीट है इसको आप चेंज कर सकते हैं, इसको आप सक्सेस और विक्ट्री में बदल सकते हैं। तो ये थी पाइल थ्री आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, आपको गाइडेंस मिली है, आपको डायरेक्शन मिली है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।